नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका EXAM WARRIORS के यूट्यूब चैनल पर। जैसे कि हम सभी जानते हैं, आज HP Police Constable का रिटन एग्जाम था, तो सीरीज सी की मैं यहाँ पर आंसर की लेकर आया हूँ। जैसे ही ऑफिशियली आंसर की आएगी वो भी मैं आपको दे दूंगा, तो आप डिस्क्रिप्शन पर मैं Telegram group का लिंक दे रहा हूँ, आप उसे ज्वाइन ज़रूर कर लें। जैसे ही रिजल्ट आएगा वो सब चीज़ें मैं वहाँ पर अपलोड कर देता हूँ। और साथ ही बात रही रीजनिंग सेक्शन की, तो पजल का क्वेश्चन मैंने पूरी तरह से सॉल्व करवाया है, जो 5 Marks का पूछा गया है, उसे आप देख सकते हो। वीडियो के एंड में उसका लिंक मैं आपको दे दूंगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। क्वेश्चन मैं पूरा नहीं पढ़ूंगा, मैं डायरेक्ट आपको आंसर बताऊंगा। जैसे पहले का आंसर ये है, दूसरे का आंसर ये है, तो ठीक है, आपने अपने Marks काउंट कर लेने हैं। और हो सकता है बीच में एक या दो क्वेश्चन गलत हो, इसकी गारंटी नहीं है कि 100% मैं सही क्वेश्चन लेकर आऊँगा, लेकिन ऐसा भी नहीं है कि आपको गलत क्वेश्चन करवाए गए हैं। जो भी क्वेश्चन है यहाँ पर वो 2 से 3 बार चेक किए जा चुके हैं, तो आप ये मानकर चलें कि यही आंसर होगा, बाकी डिपेंड करता है आंसर की पर। तो सबसे पहले क्वेश्चन का जो आंसर है वो है ऑप्शन डी, तो इसमें केरला आंसर आना था। दूसरे क्वेश्चन की बात की जाए तो ऑप्शन बी इसमें सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात करते हैं तीसरे क्वेश्चन की, तीसरे क्वेश्चन का जो आंसर होगा इसका ऑप्शन डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट बात करते हैं चौथे क्वेश्चन की। चौथा क्वेश्चन में ऑप्शन बी हमारा आंसर सही है। पांचवें क्वेश्चन की बात की जाए तो पांचवें क्वेश्चन में ऑप्शन डी यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट बात करते हैं छठे क्वेश्चन की। छठे क्वेश्चन में ऑप्शन सी ठीक हो जाएगा। सातवें क्वेश्चन में ऑप्शन डी हमारा सही हो जाएगा। नेक्स्ट बात करते हैं आठवें क्वेश्चन की, तो आठवें क्वेश्चन में ऑप्शन सी सही आंसर है। नौवें क्वेश्चन की बात करते हैं तो ऑप्शन बी यहाँ पर सही आंसर है। और बात की जाए अगर दसवें क्वेश्चन की, तो दसवें क्वेश्चन में ऑप्शन सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट बात करते हैं ग्यारहवें क्वेश्चन की। ग्यारहवें क्वेश्चन में ऑप्शन सी सही है। बारहवें क्वेश्चन में ऑप्शन बी सही है। तेरहवें क्वेश्चन की बात की जाए तो इसमें ऑप्शन सी सही होगा। चौदहवें क्वेश्चन की बात की जाए तो चौदहवें क्वेश्चन का आंसर ऑप्शन डी यहाँ पर सही है। पंद्रहवें क्वेश्चन की बात की जाए तो ऑप्शन सी यहाँ पर सही होगा। सोलहवें क्वेश्चन की बात अगर की जाए तो सोलहवें क्वेश्चन में ऑप्शन डी यहाँ पर सही हो जाएगा। सतारहवें क्वेश्चन की बात की जाए तो सतारहवें क्वेश्चन में ऑप्शन सी यहाँ पर सही आंसर है। अठारहवें क्वेश्चन में भी सी ऑप्शन सही है। उन्नीसवें क्वेश्चन की बात की जाए तो इसमें ऑप्शन ए यहाँ पर सही होगा। बीसवें क्वेश्चन की बात की जाए तो इसमें ऑप्शन डी सही होगा। इक्कीसवें क्वेश्चन की बात की जाए तो इक्कीसवें क्वेश्चन में ऑप्शन ए यहाँ पर सही आंसर आएगा। बाईसवें क्वेश्चन की बात की जाए तो बाईसवें क्वेश्चन में ऑप्शन सी हमारा यहाँ पर सही आंसर होगा। और अगर बात की जाए तेईसवें क्वेश्चन की तो तेईसवें क्वेश्चन में ऑप्शन डी यहाँ पर सही होगा। चौबीसवें क्वेश्चन की बात की जाए तो चौबीसवें क्वेश्चन में ऑप्शन ए यहाँ पर सही होगा। पच्चीसवें क्वेश्चन में ऑप्शन बी यहाँ पर सही होगा।
छब्बीसवें क्वेश्चन की बात की जाए, छब्बीसवें क्वेश्चन में ऑप्शन डी यहाँ पर सही होगा। सताईसवें क्वेश्चन में भी ऑप्शन डी यहाँ पर सही होगा। अट्ठाईसवें क्वेश्चन में ऑप्शन ए हमारा सही होगा। उनतीसवें क्वेश्चन में ऑप्शन ए सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। जो तीसवां क्वेश्चन है, इसमें कौन सा सही होगा? तो तीसवें क्वेश्चन में ऑप्शन बी हमारा सही हो जाएगा। इकतीसवें क्वेश्चन में ऑप्शन ए हमारा सही हो जाएगा। बत्तीसवें क्वेश्चन की अगर बात की जाए, बत्तीसवें क्वेश्चन की बात की जाए तो ऑप्शन बी यहाँ पर सही हो जाएगा। तैंतीसवें क्वेश्चन की अगर बात करते हैं, तैंतीसवें क्वेश्चन में ऑप्शन सी हमारा सही हो जाएगा। चौंतीसवें क्वेश्चन की बात करते हैं तो इसमें भी हमारा ऑप्शन सी सही रहेगा। और पैंतीसवें क्वेश्चन की बात की जाए तो ऑप्शन डी हमारा यहाँ पर सही रहेगा। और छत्तीसवें क्वेश्चन की बात की जाए तो ऑप्शन सी यहाँ पर सही होगा। सैंतीसवें क्वेश्चन की बात की जाए, सैंतीसवें क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन बी। अठतीसवें क्वेश्चन की बात की जाए तो इसमें ऑप्शन ए सही होगा। उनतालीसवें क्वेश्चन की बात की जाए, उनतालीसवें क्वेश्चन में ऑप्शन डी हमारा सही हो जाएगा। चालीसवें क्वेश्चन की बात की जाए, इसमें भी ऑप्शन डी हमारा सही है। इकतालीसवें क्वेश्चन की बात की जाए तो इसमें ऑप्शन ए हमारा सही आंसर है। बैतालीसवें क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पर ऑप्शन बी सही है। तैंतालीसवें क्वेश्चन की बात की जाए तो तैंतालीसवें क्वेश्चन में ऑप्शन सी हमारा यहाँ पर सही हो जाएगा। चौतालीसवें क्वेश्चन की बात की जाए तो चौतालीसवें क्वेश्चन में तो इसका सी यहाँ पर सही होगा। पैंतालीसवें क्वेश्चन की बात की जाए, इसका भी सी ऑप्शन सही होगा। छियालीसवें क्वेश्चन की बात की जाए तो छियालीसवें क्वेश्चन का ऑप्शन बी हमारा यहाँ पर सही होगा। माफ़ कीजिएगा, छियालीसवें क्वेश्चन की बात की जाए तो ऑप्शन बी हमारा यहाँ पर सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं सैंतालीसवें क्वेश्चन की, तो सैंतालीसवें क्वेश्चन में ऑप्शन सी हमारा सही हो जाएगा। अड़तालीसवें क्वेश्चन में ऑप्शन डी हमारा सही हो जाएगा। फिर बात करते हैं उनचासवें क्वेश्चन की, तो उनचासवें क्वेश्चन में जो आंसर आएगा वो ऑप्शन डी होगा। पचासवें क्वेश्चन की बात की जाए तो पचासवें क्वेश्चन का आंसर ए होगा। इक्यावनवें क्वेश्चन की बात की जाए तो इसका आंसर यहाँ पर सी आएगा। इक्यावनवें क्वेश्चन की बात की जाए तो इसमें ऑप्शन सी आएगा। नेक्स्ट बात करते हैं बावनवें क्वेश्चन की। बावनवें क्वेश्चन में ऑप्शन सी हमारा यहाँ पर आंसर आएगा। तिरपनवें क्वेश्चन की बात की जाए तो इसमें भी ऑप्शन सी आएगा। चौवनवें क्वेश्चन की अगर हम बात करते हैं तो चौवनवें क्वेश्चन में ऑप्शन सी हमारा सही आंसर है। पचपनवें क्वेश्चन की बात की जाए तो इसमें ऑप्शन बी सही है। इसी प्रकार से छप्पनवें क्वेश्चन की अगर हम बात करते हैं तो छप्पनवें क्वेश्चन में ऑप्शन डी हमारा सही हो जाएगा। सतावनवें क्वेश्चन की बात करते हैं तो ऑप्शन बी यहाँ पर सही हो जाएगा। अट्ठावनवें क्वेश्चन की अगर हम बात करते हैं तो अट्ठावनवें क्वेश्चन में ऑप्शन सी हमारा यहाँ पर सही हो जाएगा। उनसठवें क्वेश्चन की बात करते हैं तो ऑप्शन डी यहाँ पर सही हो जाएगा।
साठवें क्वेश्चन की बात करते हैं तो साठवें क्वेश्चन का जो आंसर आएगा वो आएगा ऑप्शन डी। इकसठवें क्वेश्चन की अगर हम बात करते हैं तो इसमें ऑप्शन सी हमारा सही आंसर होगा। बासठवें क्वेश्चन की अगर हम बात करते हैं तो बासठवें क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन डी। तिरसठवें क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो ऑप्शन ए यहाँ पर सही आंसर आएगा। चौंसठवें क्वेश्चन में भी ऑप्शन ए सही आंसर होगा। पैंसठवें क्वेश्चन की बात करते हैं तो पैंसठवें क्वेश्चन का जो आंसर आएगा वो आएगा ऑप्शन बी, इसका बी आंसर सही होगा। छियासठवें क्वेश्चन की बात की जाए, छियासठवें क्वेश्चन में ऑप्शन ए हमारा सही हो जाएगा। सतासठवें क्वेश्चन की बात करते हैं तो ऑप्शन सी यहाँ पर सही हो जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए अठासठ से लेकर सत्तर तक की, तो देखिए यहाँ पर क्या आंसर आएगा। तो अठासठवां क्वेश्चन जो हमारे पास है इसका जो सही आंसर आएगा वो ऑप्शन सी आएगा। उनहत्तरवें क्वेश्चन की अगर यहाँ पर बात करते हैं तो इसका जो ऑप्शन सही होगा वो ऑप्शन सी होगा। सत्तरवें क्वेश्चन की अगर बात करते हैं तो इसका जो आंसर आएगा वो ऑप्शन बी आएगा। इकहत्तरवें क्वेश्चन की बात की जाए, इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन सी। बहत्तरवें क्वेश्चन की बात की जाए, इसका जो सही आंसर आएगा वो आएगा ऑप्शन बी। इसी प्रकार से तिहत्तरवें क्वेश्चन की अगर हम बात करते हैं, ये क्वेश्चन मैंने आपको सॉल्व करवाया हुआ है, इसे आप देख सकते हो डिटेल में। दूसरा जो रीजनिंग का पजल का क्वेश्चन है वो भी मैं काफ़ी जल्द सॉल्व कर दूंगा, उसकी वीडियो भी अपलोड कर दूंगा मैं, ठीक है। तो तिहत्तरवें क्वेश्चन की हम बात कर रहे थे तो तिहत्तरवें क्वेश्चन का ऑप्शन सी यहाँ पर सही हो जाएगा। चौहत्तरवें क्वेश्चन की अगर हम बात की जाए तो चौहत्तरवें क्वेश्चन में ऑप्शन ए यहाँ पर सही होगा। पचहत्तरवें क्वेश्चन की बात की जाए वनस्पति विज्ञान कौन पढ़ाता है, तो यहाँ पर ऑप्शन डी सही हो जाएगा। छिहत्तरवें क्वेश्चन की अगर हम बात करते हैं तो छिहत्तरवें क्वेश्चन में जो आंसर आएगा वो आएगा ऑप्शन बी। सत्तरवें क्वेश्चन की अगर हम बात करते हैं तो सत्तरवें क्वेश्चन का आंसर आएगा ऑप्शन डी, इसका ऑप्शन डी आंसर आएगा। अगर 78 नंबर क्वेश्चन की बात की जाए तो ऑप्शन बी यहाँ पर सही हो जाएगा। 79 नंबर क्वेश्चन की बात की जाए तो इसमें ऑप्शन यहाँ पर ए सही हो जाएगा। और अस्सीवें क्वेश्चन की अगर हम बात करते हैं तो इसमें जो आंसर आएगा वो आएगा ऑप्शन डी। तो ये थी आंसर की सीरीज सी की। जैसे ही अदर सीरीज की भी मुझे आंसर की मिलती है मैं आपको दे दूंगा। आपने चैनल से जुड़े रहना है। डिस्क्रिप्शन लिंक पर मैं आपको यहाँ पर Telegram group का लिंक दे दूंगा, उसे आपने ज्वाइन ज़रूर करना है ताकि जैसे ही इसका रिजल्ट आता है या फिर आंसर की आती है वो सब चीज़ें आपको वहीं पर उपलब्ध होगी, तो उसे आपने ज्वाइन ज़रूर कर लेना है। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।